हेलो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में मैं आपको आप अपने YouTube video के लिए एक इंट्रो कैसे क्रिएट कर सकते हैं सिखाने वाली हूँ। तो बस आपको कुछ इजी दो चार स्टेप्स को फॉलो करने हैं और आप अपने YouTube video के लिए एक शानदार इंट्रो क्रिएट कर पाएंगे। तो मैं कविता आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel quick learning IT में। और फ्रेंड्स, ये कॉपीराइट free है और साथ ही साथ मैंने आपको इस वीडियो का टेम्पलेट अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, तो आप इसे वहां से download करके यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप सीखना चाहते हैं videoediting बिल्कुल बेसिक लेवल से, तो मैंने यहाँ पर आपको उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर kinemaster का एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। ये आपको प्ले स्टोर से ईजिली मिल जाएगा। बस आपको न्यू प्रोजेक्ट पे अब क्लिक करना है। Then आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको सिक्सटीन इस टू नाइन का रेशियो सेलेक्ट करना है और क्रिएट पे क्लिक कर देना है। अब आपको टॉप में यहाँ पर राइट में जो क्रॉस का मार्क है इस पे क्लिक करना है। तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले मैं एक ब्लैक बैकग्राउंड को ऐड करूँगी, तो इसके लिए मैं मीडिया पे क्लिक करूँगी। Then मैं इमेज एसेट्स पे क्लिक करूँगी और ब्लैक कलर को सेलेक्ट करके मैं इसे क्रॉस कर दूँगी। कहाँ पर क्लिक करके? टॉप में राइट में जाकर। तो मैंने क्लिक कर दिया। अब मैं इस ब्लैक बैकग्राउंड को थोड़ा एक्सटेंड कर देती हूँ। तो मैंने इसे एक्सटेंड कर दिया कहाँ तक? एट तक। अब मैं स्टार्टिंग पॉइंट पे अपना कर्सर लाऊंगी। Then मैं यहाँ पर अपना टेम्पलेट को ऐड करूँगी। तो टेम्पलेट को ऐड करने के लिए मुझे लेयर पे जाना है और मीडिया पे क्लिक करना है। और यहाँ से मैंने अपने टेम्पलेट को ऐड कर लिया। अब मैं इसे फुल स्क्रीन का कर देती हूँ। तो इसके लिए मैं इसे यहाँ पर कॉर्नर से पकड़कर ड्रैग कर देती हूँ। अब मैं आपको इसे प्ले करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ जहाँ पर ग्रीन कलर से सर्कल आ रहा है, मुझे वहाँ पर अपना लोगो ऐड करना है। तो मैं क्या करूँगी, सबसे पहले तो इसकी लेंथ काफ़ी ज़्यादा है जो कि मुझे कम करनी है। तो मैं यहाँ पर इसे क्लिक करूँगी और ट्रिम में जाकर ट्रिम राइट कर दूँगी। अब मुझे यहाँ पर लोगो ऐड करने के लिए इस कर्सर को सबसे पहले तो यहाँ मिडिल में लाना है और फिर मैं लेयर पे क्लिक करूँगी और मीडिया में जाकर मैंने लोगो क्रिएट किया हुआ है, मैं वहाँ से लोगो सेलेक्ट कर लेती हूँ जो कि मेरे गैलरी में है।
तो फ्रेंड्स, मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया है। अब देखिए कहाँ पर वो सर्कल आ रहा था, तो ये यहाँ पर था, तो मैंने यहाँ पर इसे फिक्स कर दिया है। क्योंकि सर्कल नहीं है और मुझे इसे सर्कल करना है तो मैं इसे क्रॉप कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ से क्रॉपिंग के ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगी और इसे इनेबल कर दूँगी। अब मैं यहाँ पर शेप्स के ऑप्शन पे क्लिक करूँगी और सर्कल को सेलेक्ट करूँगी। तो देखिए सर्कल हो चुका है ये। तो मैं इसे इस शेप में एडजस्ट कर लेती हूँ और मैं बैक कर देती हूँ। फ्रेंड्स, इसका लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा है तो मैं इसे भी थोड़ा कम कर लेती हूँ आगे की ओर ड्रैग करके। अब क्योंकि यहाँ पर जो हमारा बैकग्राउंड है वो थोड़ा ग्रीन कलर से शो कर रहा है, जो कि मुझे नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, सबसे पहले टेम्पलेट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगी और फिर मैं यहाँ से स्क्रॉल करके क्रोमा की पे जाऊँगी और क्रोमा की में मैं इसे इनेबल कर दूँगी और जो ये 28% शो कर रहा है ये मुझे 40% कर लेना है और फिर बैक कर लेना है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको इसे प्ले करके दिखाती हूँ। तो ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। अब मुझे इसमें कुछ और इम्प्लीमेंट करना है, तो मैं क्या करूँगी, इस लोगो पर क्लिक करूँगी ताकि ये सेलेक्ट हो जाए। अब मुझे यहाँ पर इन एनिमेशन में जाना है और यहाँ से मैं काउंटर क्लॉकवाइज पे क्लिक कर देती हूँ। अब मुझे इसमें टेक्स्ट ऐड करना है। लिखने के लिए मैं लेयर पे जाऊँगी और टेक्स्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट करूँगी और यहाँ पर मैं टाइप कर लूँगी अपने चैनल का नाम और ओके कर दूँगी। तो देखिए मेरा नाम भी आ चुका है चैनल का। और यहाँ पर मैं फॉन्ट पे क्लिक करके यहाँ से कोई भी फॉन्ट के स्टाइल को सेलेक्ट कर सकती हूँ। तो जैसे मैंने यहाँ पर रोबोट बोल्ड इटैलिक को सेलेक्ट किया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मेरा टेक्स्ट का लेंथ है वो थोड़ा ज़्यादा है मेरे वीडियो से, तो मैं इसे आगे की ओर ड्रैग करके थोड़ा शॉर्ट कर देती हूँ। मैंने इसे सेलेक्ट किया और ड्रैग कर दिया आगे। और मैं यहाँ पर इन एनिमेशन पे क्लिक करूँगी और फिर मैं साइड लेफ्ट पे क्लिक करूँगी। अब देखिए मैं आपको स्टार्टिंग से प्ले करके शो करती हूँ।
अब मैं लास्ट में यहाँ पर वीडियो को फेड कर दूंगी ताकि ये सारा ऑटोमेटिकली फेड हो जाए। तो मुझे क्या करना है, सेटिंग्स पे जाना है और वीडियो के ऑप्शन को सेलेक्ट करके वीडियो फेड आउट पे जाकर इसे इनेबल कर देना है। अब मेरा फाइनल वीडियो रेडी हो चुका है। मैं इसे आपको प्ले करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, अब आपको इसे सेव कर लेना है यहाँ पर राइट में टॉप पे क्लिक करके और सेव एज वीडियो पे क्लिक करके। तो अगर आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आई हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।